आप देख सकते हो इतने उच्छे उच्छे पहाड़ दीख रहे हैं यहां से साइद कैमरे में नहीं कैप्चर हो रहे हैं बट वह उच्छे पहाड़े हैं अपर लग रहा है हम हिमाचल में गूम का है आज इसा लग रहा है जिसे हमाचल में गूम लग गए हो और रोड तो सीनिक ही है इधर के अब करते हैं सभी अच्छे होंगे तो अभी हम निकल रहे हैं जो नेत्रो वाली बब्लिंग लेक है वहां से वापिस अगोंडा की तरफ तो आप यहां का जो रास्ता था पूरा वह दिखाऊंगा आपको बहुत ही सीनिक रोड है और इस वीडियो में जो रास्ते में और भ मैंने नहीं दिखाई थी तो वह सारी चीजे दिखाता हुआ जाओंगा अपने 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 वीडियो अच्छी लगे तो लाइक से और कमेंट करके बताना और सब्सक्राइब कर लेना चैनल को जो पहली वार आए है तो अभी इस तरह के विलोग आपको मिलते रहेंगे व वीक में एक बर कोई चोटी मोटी ट्रिप करते रहेंगे इसी के पास गोवा में पास पास के अरिया में तो अब हम एंटर करेंगे यह मंगलम फोरेश्ट चैक पोश्ट है उसके अंदर तो यह से अंदर अभी है पूरा फोरेश्ट एर्या पड़ेगा अभी है अभी है पूरा फोरेश्ट एर्या पड़ेगा अभी हमने क्रोस कर लिया है पूरा नहीं जो औरेश्ट एर्या था तो यह सारा कवर हो गया है अब आगए बहार कि इदर से गए थे उधर की साइड़ी अभी है तो यहां के है सीनिक वाकी में बहुत ही अच्छे रोड़ हैं मतलब पतले हैं बहुत और पूरी ग्रीनरी मतलब जो एक्ट्वल वाला गोवा है वो आज हमने देखा है इधर की तरफ आके तो आज हम यह ना रियल गोवा जो है वो गुम रहे है जो एक्टम एक्ट्वल वाला गोवा होता है साउथ गोवा में हैं यह हो रहा हूं एक्टम पीस्फूल और पुरा ग्रीन वाव साइड में छोटा से नाला टाइप जा रहा है बरसात में इसमें फूरा पानी होता होगा अब यह हम पहुचने वाले हैं वाटरफॉल पर जहां पर क्या हमने पहली वीडियो में आपको दिखाया था फर्ष्ट वीडियो में तो वह बड़ा अच्छा था वाटरफॉल अभ बरसात में आएंगे तो और भी ज्यादा मिलेगा पानी होता है रोड गुमाओ दार है एक दम पहाड़ी है ना पहाड़ी एर्या यह पूरा यह आगया हो वाटरफॉल वाली जगह जहां पहली वीडियो में दिखाया था नहीं देखा हो तो आप उपर आइकन में चेक कर सक आपको दिखाऊंगा आपको रास्ते के किनारे गाउं गोवा के छोटे छोटे घर एक दम बहुत ही अच्छे अच्छे कि यह पर थोड़ा ना कि एड़ ours का इरिया यहांपर खेती होती है को चोटे डोड़ नि Article 7 शोटम ठोटे बने हुए और एक जगा पांच गर फिर आगे पांच गर इस तरह से यहांपरं डॉँति एक साथ मतलब लगे हुए नहीं होते सारे गड़, थोड़ी थोड़ी दूर पर मिलते रहते हैं, और सोपली है कि नहीं, मुझे प्यास लगी थी, बट सायद बंद है उदर, आके दिखते हैं, देखे पानी की बोतल लेनी है पहले, और अब कानकोन दूर नहीं है यासे, पास ही है, यह है कोवा के जो इस तरह के, का की दिखेन हें जो, फानी पके लुका onion, पानीपीआ है अभी, और गला सोग के अद हादा सुवे से बोलते है कैमरे के सामने, तो हैं जो एरिया है जहां से भी हम निकलना है इस पे बूलते है गावडोरी एरिया है यह और हिहां से मतलब यह बास भीडरा बोलते हैं जो छोड़े चोटे गर है दूर उनको और खेली मिलाव नारियल के पेड़ बहुत है इदरrekई ब्योश्के बहुत है औरकेख चेले के तो यह देखो, दोनों साइड में आपको दीख रहा होगा, केले के पेड़ लगे हुए है, नारियल के पेड़ भी आगे दिखेंगे अभी, हाँ, आगे लगे हुए है, और पतला सा रास्ता जा रहा है, बिल्कुल बीच में से, चारो तरफ यहां पर पहाण है, यह नीचे मे तेक अलगी मजाए है हापे, वाँ तो यह अब सामने पहाड भी दिख रहे हैं और बादल बड़े अच्छे लग रहे हैं यह से, अभी हलके हलके बादल हो रखे हैं, पहले दूप निगली होई थी, तो अल्मोस्ट हम इस एरिये से अब निकलने वाले हैं, और इससे आगे फिर थोड़ा वो कानकोन वाला रो काजू के अभी काफी जाड है इदर, तो अभी हम पोचने वाले हैं चावडी, और यह अब आगया है, चावडी से जो कारवार पुराना रोड जाता है, वो यहां पर भी एक बैरियर आपको मिलेका लगा हुआ, जिससे आपको अंदर जाना होता है, और यहां से हम गूम जाएंगे, चावडी साइड, देखके थोड़ा सा यहां पर गूमना पड़ेगा, क्योंकि चलता रहता है रोड काफी, और पुराना हाइवे यही था, जो चा बार बार बार, तो अभी खड़े हैं हम बातपल, बातपल जगा पड़ती है, थोड़ा सा पहले पड़ती है, कानकों से यह चावडी से, और यहां पर भी हम अपना लंच पैक करा रहे हैं, क्योंकि टेक अवए है, और लेट भी हो गयते हैं, तो सोचा के लंच लेके चलते रहे हैं, अरु है जा गख सब्सक्राइब हो गया ता हाँ, तो फिरी खिरी यह अच्छे के हैं, क्रूसम लेट कोस्तों से शहाए है, तो सोचा के लिए, यह चावाँ भी हो गएशने अभी आपया को का भी है, जा के घर खाईंगा राम से, यह तो तो कि शुषी लेको रॉ झाल झाल